Hello guys, welcome back to my channel. आज हम आपको बोट नेक की बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन बताने जा रहे हैं। तो हमने यहाँ पे गले की लंबाई साढ़े दस इंच ली है और चौड़ाई साढ़े तीन इंच ली है। ऊपर भी हम साढ़े तीन इंच लेंगे और बॉक्स बना लेंगे। अब हम ऊपर से तीन इंच पे एक और निशान लगाएँगे और वहाँ से भी एक बॉक्स बनाते हुए इसमें हम गले का शेप देंगे। तो यहाँ पर हमने निशान बना लिया है। अब हम इसमें बोट गले का शेप देंगे। अब हम नीचे की तरफ़ एक इंच पे निशान लगाएँगे और इस निशान को बराबर कर लेंगे। अब जो बीच का मेन सेंटर है उसको निकालते हुए हम वहाँ से गले का शेप देंगे। तो यहाँ पर हमने स्क्वायर में गले का शेप दे दिया है। आप भी अपने मर्ज़ी से कोई भी गले का शेप दे सकते हैं। तो ऐसे ही हम दूसरी तरफ़ भी सेम निशान बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने निशान बना लिया है। अब हम अब कपड़े के साथ इसको अटैच करेंगे। तो यहाँ पर हम सिर्फ़ जो निशान नीचे का बना है उसी पे सिलाई लगाते जाएँगे और अपने शेप को तैयार करेंगे। तो गाइज़, अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा और हमें सपोर्ट करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँच जाए। तो यहाँ पर हमने गले पे सिलाई लगा दी है। अब हम इसको सीधा करते हुए चारों तरफ़ से बराबर आधा इंच की दूरी लेते हुए कपड़े को कट करेंगे। दोस्तों, ये हमने बिना बकरम के गला तैयार किया है। आप भी अपने लिए ऐसे ही गले का डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम चारों तरफ़ से कपड़े को कट कर देंगे और इसे उलट के सीधा कर लेंगे। दोस्तों, आपको हमारे चैनल पर पुरानी साड़ी से रीयूज गाउन, अनारकली ड्रेस की cutting और stitching की full tutorial भी देखने को मिलेगी और तरह तरह के बिना बकरम के ब्लाउज़ के बैक नेक की डिज़ाइन भी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर हमने कपड़े को उलट के सीधा कर दिया है। अब हम पहले गले पे बराबर करते हुए कपड़े को सिलाई लगा देंगे जिससे कि हमारा गला सेट हो जाए। दोस्तों, आपको कौन से गले की नेक की डिज़ाइन चाहिए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। हम उसकी cutting और stitching की पूरी वीडियो डालने की कोशिश करेंगे। ये भी एक गले की रिक्वेस्टेड वीडियो है तो हमने इसे आपके लिए पेश की है। हमें उम्मीद ही नहीं बल्कि पूरा भरोसा है कि आपको ये डिज़ाइन समझ में आएगी। तो यहाँ पर हमने गले पे से सिलाई लगा ली है। अब हम चारों तरफ़ से कपड़े और अस्तर को एक साथ अटैच कर लेंगे। दोस्तों, आपको हमारे चैनल पे तरह तरह के ब्लाउज़ की cutting और प्रिंसेस कट की ब्लाउज़ की cutting, चालीस साइज़ के डबल कटोरी ब्लाउज़ की cutting भी देखने को मिलेगी। आप हमारे चैनल पर जाके उसे देख सकते हैं और अपने लिए बेहतरीन से बेहतरीन बिना बकरम के गले भी बना सकते हैं, क्योंकि हमने अपने चैनल पे तरह तरह के गलों की डिज़ाइन की cutting और stitching की वीडियो दिखाई है। तो यहाँ पर हम चारों तरफ़ से सिलाई लगा लेंगे और इसका एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देंगे। अब हम ऊपर की तरफ़ से जो हमने निशान तीन इंच पे बनाया था उसे लगा लेंगे और बराबर से इसका शेप देते हुए इसका गला कट कर देंगे।
और इस पर लगाने के लिए हम डिज़ाइन तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने स्क्वायर में ढाई ढाई इंच के टुकड़े लिए हैं। अब हम इसकी टसल्स तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने गोल पत्ती वाली टसल्स को चुन्नट में तैयार किया है। आप भी ऐसे ही बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम सारी टसल्स को ऐसे ही तैयार कर लेंगे और इसके एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देंगे। दोस्तों, आप लोगों का प्यार और सपोर्ट ही हमें रोज़ नए नए वीडियो डालने की प्रेरित करता है और हम आपके लिए वीडियो डालने की कोशिश भी करते हैं। तो यहाँ पर हम जो हमारा गला नीचे की तरफ है उस पर बराबर से इस डिज़ाइन को रखते जाएंगे और सेट करते हुए सिलाई लगाते जाएंगे। ऐसे ही हम चारों तरफ से बराबर डिज़ाइनें रखते जाएंगे और गले के ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। गाइस, ये गला जितना देखने में खूबसूरत लगता है, बनाने में उतना ही आसान है। आप भी अपने घर पे ऐसे ही बना सकते हैं या फिर टेलर की मदद से ऐसे ब्लाउज बनवा सकते हैं। तो यहाँ पर हम चारों तरफ से ब्लाउज में लगा चुके हैं। अब हम इस पर किनारे से लेस अटैच करेंगे। यहाँ पर हमने बिना बकरम के बनाया है, इसलिए हम सिर्फ नीचे ही पहले लेस लगा लेंगे, उसके बाद ही ऊपर गले पे पाइपिंग लगाते हुए इस पर लेस अटैच करेंगे। तो यहाँ पर हमें चारों तरफ से लेस को खींचना नहीं है और बराबर से रखते हुए चारों तरफ से लेस लगा लेनी है। दोस्तों, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये गले की डिज़ाइन कैसी लगी। आप लोगों को ये डिज़ाइनें बिना बकरम के ही देखने को मिलेंगी, क्योंकि लोग आजकल बकरम नहीं खरीद सकते, तो हम उसके लिए ऐसे ही डिज़ाइन पेश कर रहे हैं ताकि आप लोग भी घर बैठे अपनी डिज़ाइन बना सकें। तो यहाँ पर अब हम नीचे कमर पे इसके प्लेट डाल देंगे। ऐसे ही आधा आधा इंच की दोनों तरफ से हम इस पर प्लेट डालेंगे और नीचे कपड़े को आधा इंच के फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा देंगे। आप चाहे तो इस पर तुरपन भी कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोग ऐसा ही हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहिएगा और हमें नए नए वीडियो डालने का उत्साह बढ़ाते रहिएगा। तो यहाँ पर हमने कमर पे सिलाई लगा दी है। अब हम इसकी डोरी बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने एक इंच के कपड़ा की दूरी लेते हुए इसको फोल्ड करते हुए इस पर डोरी बना लेनी है। यहाँ पर हमें सिर्फ लटकन का रूप देना है, इस वजह से हमें ज़्यादा लंबी डोरी नहीं लेनी है। अब हम इसको उलट के सीधा कर लेते हैं। आप भी अपने सुई या पिन की मदद से जैसे आप डोरी बनाते हैं बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सुई की मदद से डोरी को सीधा कर लिया है। अब हम इसमें दोनों तरफ से टसल्स तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने जो कपड़ा बचा हुआ है उस पर हम टसल्स के लिए कपड़ा कट कर लेंगे। अब इससे डबल फोल्ड करते हुए इसके बीच में डोरी रखेंगे और इस पर बराबर से सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हम बराबर से सिलाई लगाएंगे और इस पर डबल सिलाई लगा देंगे, जिससे कि हमारी टसल्स खुलने पाए। और यहाँ का एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके इसको हम सीधा कर लेंगे। ऐसे ही हम दूसरी तरफ भी ऐसे लूप्स लगा देंगे और इसको तैयार कर लेंगे।
दोस्तों, यहाँ पर हमारा गला बनके तैयार हो गया है और ये हमें शो में लूप्स लगा सकते हैं या फिर इस पर फ्लावर भी लगा सकते हैं। तो आपको गले की डिज़ाइन कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए गाइज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमें सपोर्ट कीजिएगा। तो गाइज़ ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।